Friends, आज जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूं उस बात को बताते हुए मुझे बहुत दुख हो रहा है। सेकंड लार्जेस्ट एयरलाइन कंपनी बंद हो चुकी है, डूब चुकी है। कि jet airways इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट कंपनी होने के बावजूद 17.8% मार्केट शेयर में लीड करती है और jet airways ही एक ऐसी कंपनी थी जो अच्छी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी थी और जीरो डेट कंपनी थी, उसके बावजूद भी ये कंपनी डूब गई। आपको जान के आश्चर्य होगा कि jet airways डूबी नहीं, इंटेंशनली jet airways को डुबाया गया है। जी हाँ, डुबाया गया है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि jet airways ने अपनी अंतिम उड़ान 18 अप्रैल 2019 को अमृतसर से छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के लिए भरी। उन्नीस सौ बानवे के शुरुआती दौर से ही jet airways एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी रही, लेकिन आज लगभग 20,000 से ज़्यादा कर्मचारी बेरोजगार हो गए, जिसकी वजह से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप में 1 लाख से ज़्यादा लोग प्रभावित हुए हैं। एविएशन इंडस्ट्री इंडिया में एक अंडर पेनिट्रेटेड इंडस्ट्री है, उसके बावजूद भी भारत की बहुत सारी एयरक्राफ्ट कंपनीज बंद हो गई। आज हम बात करेंगे उन कारणों की जिसकी वजह से इंडिया जैसे देश में इस तरह की इंडस्ट्री तेजी से बंद हो रही है। आइए इस बात को समझने के लिए इंडियन एविएशन इंडस्ट्री को कंपेयर करते हैं किसी दूसरी कंट्री की एविएशन इंडस्ट्री से। फॉर एग्जांपल, यूएस जैसे देश में जहां की पॉपुलेशन मात्र 32 करोड़ है, उनके पास 7309 एयरक्राफ्ट हैं, जिनमें से डेल्टा के पास 901 कॉमर्शियल एयरक्राफ्ट हैं और अमेरिकन एयरलाइंस के पास 956 एयरक्राफ्ट हैं। जबकि भारत जैसे देश में जिसकी पॉपुलेशन 130 करोड़ है, उसके बावजूद हमारे देश में कॉमर्शियल एयरक्राफ्ट 565 हैं। और यही बात इंटरनेशनल रनवे की करें तो हिंदुस्तान में दिल्ली में 3 रनवे और मुंबई में 1 रनवे है। और अगर बात यूएस की करते हैं तो वहां सैन फ्रांसिस्को में 6 से 7 रनवे और लॉस एंजलिस में 5 से 6 रनवे हैं। फ्रेंड्स, अंडर पेनिट्रेटेड इंडस्ट्री होने के बावजूद भी जहां पर ग्रोथ की अपार संभावनाएं हैं, उस देश में ही कंपनीज बंद हो रही हैं। और मैं बात केवल jet airways की नहीं कर रहा, बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो बंद हो गई, जैसे एयर डेक्कन, किंगफिशर, सहारा एयरलाइंस और अब jet airways. फ्रेंड्स, एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी का सीईओ होने के नाते जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूं वो ना तो आपको मीडिया में मिलेंगी, ना ही न्यूज़पेपर में मिलेंगी और ना ही कंपनी के एम्प्लॉयज़ को वो बातें पता होती हैं, क्योंकि ये फॉल्ट्स सीईओ लेवल के होते हैं या डायरेक्टर एंड मैनेजमेंट लेवल के होते हैं, जिसकी वजह से एक कंपनी इंटेंशनली या लॉस मेकिंग कंपनी होने की वजह से बंद हो जाती है। फ्रेंड्स, डूबती हुई कंपनी को बचाने के लिए कई बार एक्विजिशन, जॉइंट वेंचर या मर्जर का सहारा लिया जाता है, लेकिन jet airways के साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और अब मैं आपको बताने जा रहा हूं वो नाम जिसकी वजह से एक अच्छी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी डूब गई और बीस हजार से ज्यादा कर्मचारी बेरोजगार हो गए और एक लाख से ज्यादा लोग अप्रत्यक्ष रूप में प्रभावित हो गए, और वो व्यक्ति हैं naresh goel। और कंपनी के डूबने से पहले उन्होंने अपने पर्सनल अकाउंट में एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट कर लिया। अब आइए जानते हैं वो कारण जिसकी वजह से naresh goel ने उस कंपनी को डुबा दिया। और इन पॉइंट्स को एक्सप्लेन करने के बाद मैं आपको बताऊंगा वो कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जिन्हें आपको अपने बिजनेस में कंसीडर करना है ताकि आप बहुत अधिक सफलता हासिल कर सकें। Number one, wrong intention of leadership. Naresh Goel जो jet airways के सीईओ थे, उन्होंने अपने निजी स्वार्थ के लिए, अपनी प्रॉफिट मेकिंग के लिए उन्होंने सारे कंट्रोल एंड राइट सेंट्रलाइज कर लिए, अपने पास रख लिए, जिसकी वजह से उन्होंने बहुत सारे एयरक्राफ्ट जो उनको डिस्काउंटेड प्राइस पर मिल सकते थे उन्होंने हायर वैल्यू पर परचेज किए और उसका डायरेक्ट बेनिफिट अपने अकाउंट में लेना शुरू कर दिया। और इतना ही नहीं, अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए उन्होंने अनवांटेड अपग्रेडेशन करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से बहुत सारी चीज़ों को अपडेट करने में बहुत अधिक कॉस्ट लगने लगी और उसका डायरेक्ट बेनिफिट उन्होंने अपने अकाउंट में लेना शुरू कर दिया। ये सब उन्होंने क्यों किया, इसके बारे में आपको आगे बताऊंगा। और नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन है jet airways के फेलियर का, वो है जानबूझकर मिसमैनेजमेंट किया गया। बहुत सारे एयरक्राफ्ट जो हायर प्राइस पर ऑर्डर किए गए जबकि वो डिस्काउंटेड प्राइस पर आ सकते थे, और इंटरनेशनल फ्लाइट्स और इंटरनेशनल डेस्टिनेशंस को कवर करने के लिए जब एयरक्राफ्ट को ऑर्डर में बुक किया, उसके साथ-साथ ही अब तक एयरक्राफ्ट नहीं आए थे उससे पहले ही बहुत सारा स्टाफ रिक्रूट किया गया, जैसे pilot, air hostess, technical staff, non technical staff, hospitality staff, इन सभी स्टाफ को हायर किया गया, जबकि डीजीसीए से भी अप्रूवल भी नहीं मिला था। And the next reason behind the failure of Jet Airways, that is price sensitive market. India is a price sensitive market from last five year. पिछले पांच वर्षों से इंडिया एक प्राइस सेंसिटिव मार्केट है, जबकि अगर हम jet airways की बात करें तो फुल फिजिट एयरलाइन मतलब फुल सर्विस एयरलाइन है, जबकि आज वो कंपनी लीड कर सकती है जो प्राइस कॉम्पिटिटिव मार्केट में लोएस्ट प्राइस पर डील करने के लिए तैयार हो। और अगर बात करें, आज बहुत सारे लो कॉस्ट कैरियर एयरक्राफ्ट हैं जो सेंसिटिव मार्केट में, प्राइस कॉम्पिटिटिव मार्केट में लो कॉस्ट पर काम करने के लिए तैयार हैं, जैसे इंडिगो, स्पाइस जेट और एयर एशिया। इन कंपनीज ने आज लग्जरी को नेसेसिटी में कन्वर्ट कर दिया, और जैसे जैसे लग्जरी नेसेसिटी में कन्वर्ट होती है तो साधारण और सामान्य लोगों के वर्ग तक उसकी पहुंच हो जाती है, जो बहुत ज़्यादा प्राइस वॉर में हमेशा उसको सपोर्ट करते हैं जो लोएस्ट प्राइस पर काम करता है। और ये प्राइस कंपटीशन तो 2003 से ही शुरू हो गया था, जब कैप्टन गोपीनाथ जी ने एयर डेक्कन को एक इकोनॉमी क्लास बेस्ड एयरक्राफ्ट के रूप में मार्केट में लॉन्च किया।
और उसके बाद इंडिगो, स्पाइस जेट और एयर एशिया ने कॉम्पिटिटिव मार्केट को कैप्चर किया अपने प्राइस वॉर की पॉलिसी से। फ्रेंड, जब आप किसी भी इंडस्ट्री में मार्केट को लीड करते हैं या देश की इकोनॉमी में आपकी बहुत बड़ी भागीदारी होती है, तो उस समय गवर्नमेंट पॉलिसीज का भी आपकी इंडस्ट्री पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। और एक बात ध्यान रखिएगा, अगर गवर्नमेंट की पॉलिसीज आपकी कंपनी के लिए फेवरेबल होंगी तो आपकी कंपनी अप जाएगी, और यदि गवर्नमेंट की पॉलिसीज आपके अगेंस्ट हुई तो आपकी कंपनी डाउन जाएगी। और अगर गवर्नमेंट ही घोटालेबाज हो और आपकी इंटेंशन भी घोटाले की हो तो आप और गवर्नमेंट मिलकर कुछ भी कर सकते हैं। उन्नीस सौ बानवे से ही jet airways के रिलेशन यूपीए गवर्नमेंट से स्ट्रांग हो गए और उन्होंने मिलकर एक ऐसी पॉलिसी डिजाइन की। उन्नीस सौ बानवे से ही jet airways के यूपीए गवर्नमेंट से रिलेशन अच्छे बन गए, जिसकी वजह से उन्नीस सौ बानवे से ही एयर इंडिया के प्राइम टाइम और पीक आवर्स के स्लॉट्स सभी के सभी jet airways को दे दिए गए और jet airways की सारी सीट फुल पैक जाने लगी और वो एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बन गई। फ्रेंड, जब तक यूपीए की सरकार रही, jet airways एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी के रूप में काम करने लगी और जैसे ही एनडीए की सरकार आई तो एयर इंडिया के सारे राइट्स एयर इंडिया को वापस मिल गए, प्राइम टाइम में उनकी फ्लाइट जाने लगी और jet airways घाटे में जाने लगी। ठीक उसी समय पर naresh goel ने इंटेंशनली अपना प्रॉफिट, अपना शेयर, अपना रेवेन्यू जनरेट करना शुरू कर दिया, क्योंकि वो वो गलती नहीं करना चाहते थे जो गलती विजय माल्या ने की और नीरव मोदी ने की, और उन्हें सही समय पर jet airways से रिजाइन किया और अपना profit under the table maintain कर लिया। अगर आप एक अच्छी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है या भविष्य में एक बड़ी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बनना चाहते हैं तो आपको मेरी इन बातों पर ध्यान देना होगा। नंबर वन, निजी स्वार्थ पर ध्यान न देते हुए कंपनी के विजन और कंपनी के मिशन को ध्यान में रखते हुए कंपनी के हित के बारे में काम करें। किस तरह से कंपनी अच्छा प्रॉफिट कमा सकती है, किस तरह से कंपनी ग्रो कर सकती है, किस तरह से कंपनी एक्सपेंशन पर जा सकती है, किस तरह से हम कॉस्ट कटिंग कर सकते हैं, किस तरह से अपनी सेल को बढ़ा सकते हैं, किस तरह से अपनी सर्विस इंडस्ट्री को और सर्विसेज देकर मजबूत बना सकते हैं, किस तरह से बहुत अधिक ग्राहक अपनी कंपनी में जोड़कर अपनी सेल को, एक्सपेंशन को, कंपनी के साइज को ग्रो कर सकते हैं। And the next, manage your business as per the market trend. आज बाजार में किस तरह का ट्रेंड है, उस ट्रेंड को ध्यान में रखते हुए अपने प्रोडक्ट में, अपनी सर्विसेज में हमेशा इजाफा करें, उसकी क्वालिटी में सुधार करें और हमेशा ये सोचकर काम करें कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सर्व करना है। Always upgrade your policy as per consumer behaviour. आज कंज्यूमर का क्या बिहेवियर है, वो किस तरह से आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विसेज के बारे में आपको रिव्यू देता है, उन रिव्यू पर ध्यान दें और अपने आप को अपग्रेड करते हुए अपने कंज्यूमर का बैंक बढ़ाने का प्रयास करें और निरंतर सफलता हासिल करें। And the next and most important thing, design your policy As per the rule and regulations of government. सरकार की जो पॉलिसीज हैं उसको ध्यान में रखते हुए अपनी कंपनी की पॉलिसीज को डिजाइन करें, ताकि इस बात से कोई फर्क ना पड़े कि कौन सी सरकार सत्ता में है। कोई भी सरकार सत्ता में हो, आपको हमेशा फेवरेबल बेनिफिट मिलता रहे और वो तभी संभव है जब गवर्नमेंट की पॉलिसीज को ध्यान में रखते हुए आप अपनी पॉलिसीज को डिजाइन करेंगे। And the moral of this video is कि आप हमेशा अपने पर्सनल बेनिफिट को न देखें, हमेशा अपनी कंपनी के फेवर में काम करें, उनके कर्मचारियों के लिए काम करें, उनकी ग्रोथ के लिए काम करें, उनकी सक्सेस के लिए काम करें, तभी आप एक मिशनरी और विजनरी पर्सन बनके अपनी कंपनी को इंडिया के टॉप कंपनीज में शुमार कर सकते हैं। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।